रेलवे कर्मचारी कृपया ध्यान दें, फिरोजपुर मंडल के कठुआ स्टेशन पर रोल डाउन की घटना। दुर्घटना का संक्षिप्त विवरण। दिनांक 25 फरवरी 2024 को कठुआ स्टेशन पर दो बजकर पचपन मिनट पर लाइन नंबर शून्य एक में मल्टीपल लोकोमोटिव तेरह हजार छः सौ छियालीस प्लस चौदह हजार आठ सौ छः डब्ल्यू डी जी तीन एल डी एच का आगमन हुआ। यार्ड की लाइन नंबर शून्य छः में खड़ी डीएमटी गाड़ी को स्टेशन पर पहुँचे मल्टीपल इंजन से शंटिंग एवं मार्शलिंग इत्यादि करके लाइन नंबर शून्य तीन में पठानकोट साइड से ऑन ट्रेन करके प्रेशर तैयार करके लोड स्टेबल कर दिया गया था, जिसे पठानकोट भेजा जाना था। क्रू की ड्यूटी आज पूरे होने की वजह से कंट्रोल द्वारा क्रू को पाँच बजकर चालीस मिनट पर बताया गया कि आप लोगों को शट डाउन करके स्पेयर मालगाड़ी से जम्मू तवी लॉबी में जाकर ड्यूटी ऑफ कर दे। क्रू लोको शट डाउन करके स्पेयर चला गया। कठुआ यार्ड में डाउन ग्रेडियंट होने की वजह से समय सात बजकर तेरह minute down DMT Pathankot side की ओर रोल डाउन होना शुरू हो गई। डीजल मल्टीपल लोकोमोटिव सहित पूरी गाड़ी लगभग 70 से 75 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रोलिंग डाउन होते हुए 8 से 9 स्टेशनों को पार करते हुए लगभग 75 किलोमीटर पर आवर ऊँची बस्सी स्टेशन पर रेलवे स्टाफ द्वारा किए गए प्रयासों से गाड़ी को रोका गया। दुर्घटना का कारण। इस दुर्घटना का मुख्य कारण क्रू एवं स्टेशन स्टाफ द्वारा जी एस आर पाँच दशमलव दो तीन के अनुसार लोड प्रॉपर स्टेबल एवं सिक्योर न करना पाया गया। दुर्घटना के लिए जिम्मेदार कर्मचारी।
उपरोक्त घटना के लिए मुख्य रूप से क्रू, लोको पायलट एवं सहायक लोको पायलट तथा स्टेशन स्टाफ को जिम्मेदार ठहराया गया, जिनके द्वारा जी एस आर पाँच डॉट तेईस तीन चार तथा पाँच डॉट तेईस एक दो में दिए गए लोड स्टेबल करने के नियमों का पालन नहीं किया गया। दोषी कर्मचारियों के विरुद्ध चौदह two R S D R के तहत रिमूवल फ्रॉम सर्विस कर दिया गया। दुर्घटना से सीख। उक्त दुर्घटना से बचाव हेतु जी एस आर पाँच दशमलव दो तीन के अनुसार लोको पायलट सहायक लोको पायलट द्वारा निम्नलिखित सावधानियां बरती जानी चाहिए थी। लोको के ए नौ एवं एस ए नौ दोनों ब्रेक लगाए जाने चाहिए थे। लोको के हैंड ब्रेक या पार्किंग ब्रेक लगाए जाने चाहिए थे। इंजन लोको पर उपलब्ध लकड़ी के गुटकों द्वारा लोको इंजन को सिक्योर किया जाना चाहिए था। स्टेशन यार्ड छोड़ने से पूर्व लोको पायलट को स्टेशन मास्टर या यार्ड मास्टर द्वारा अनुरक्षित रजिस्टर में लोड तथा इंजन को सिक्योर करने के बारे में अंकित किया जाना चाहिए था। उक्त दुर्घटना से बचाव हेतु जी एस आर पाँच दशमलव दो तीन के अनुसार स्टेशन मास्टर कांटावाला द्वारा निम्नलिखित सावधानियां बरती जानी चाहिए थी। कम से कम दो चेन दोनों छोर पर एक एक का उपयोग करते हुए वाहन लोड गाड़ी को चेन से बांधकर ताला लगाया जाना चाहिए था। दोनों छोरों पर बाहरी पहियों के नीचे प्रत्येक छोर पर दो लकड़ी के गुटके का उपयोग करते हुए कम से कम चार स्प्रे लकड़ी के गुटके लगाए जाने चाहिए थे। दोनों छोर के कम से कम छह वैगनों के हैंड ब्रेकों को पूरी तरह कसा जाना चाहिए था। अवरुद्ध लाइन के विरुद्ध कांटों को डेड एंड अथवा ट्रैप पॉइंट के लिए सेट कर क्लैंप तथा ताला बंद किया जाना चाहिए था।